ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूं। आज भारत के सुप्रसिद्ध राष्ट्र कवि श्री सुब्रह्मण्य भारतीयार जी का परिचय देना चाहता हूँ। इसका शीर्षक है राष्ट्रीय एकता का सफल स्वर और राष्ट्र कवि सुब्रह्मण्य भारतीयार। विश्व में किसी भी देश को सशक्त और आत्मनिर्भर बनाने के लिए लोग अलग-अलग रास्ते व पद्धतियों का अनुपालन करते हैं। उदाहरण के लिए देश की भौगोलिक स्थिति, सैनिक बल, सशक्त व सुदृढ़ राजनैतिक नेतृत्व, वैज्ञानिक और तकनीकी संसाधन आदि आदि। इसके साथ-साथ स्वतंत्र व विकसित राष्ट्र के रूप में उभर कर आने के लिए देश प्रेम व राष्ट्रीय भावना की अत्यंत आवश्यकता है। जन समूह को एक सूत्र में बांधे रहने वाला तंतु रागात्मक ही है। जब जन समूह राष्ट्र के सुख-दुख को अपना सुख-दुख मानने की भावना से प्रेरित होता है, तभी राष्ट्रीय भावना का सामूहिक रूप बनता है। बाह्य आचार विचारों की भिन्नता के होते हुए भी राष्ट्रीय भावना जन समूह को एकता के सूत्र में बांधे रखती है। यह भावना वस्तुतः अंतश्चेतना के रूप में प्रवाहित रहती है। इस अंतश्चेतना का संबंध मनुष्य की समूह में रहने की प्रवृत्ति से जोड़ा जा सकता है। राष्ट्रीय भावना का व्यावहारिक पक्ष राष्ट्र के प्रति त्याग, उत्सर्ग और बलिदान की भावना में प्रकट होता है। राष्ट्र प्रेमी राष्ट्र के रक्षण या कल्याण के लिए प्राणोत्सर्ग करने के लिए भी तत्पर रहता है। राष्ट्र की शक्ति इसी भावना की प्रबलता पर आधारित होती है। जहां इस भावना का एक पक्ष एक विशिष्ट भूभाग के प्रति लगाव में प्रकट होता है, वहां दूसरी ओर राष्ट्र विरोधी शक्तियों के संघर्ष करने की प्रवृत्ति भी इसमें रहती है। साहित्य सृजन में राष्ट्र एवं राष्ट्रीय भावना का भी महत्वपूर्ण योगदान रहा है।
हम सब जानते हैं भारत बहुत से धर्मों, जातियों और भाषाओं से युक्त देश है। इन सबको एकता के सूत्र में बांधकर ही राष्ट्रीय उद्देश्य की प्राप्ति कर सकते हैं। एक ओर समाज सुधारकों ने एकता का प्रयत्न किया तो दूसरी ओर राष्ट्रीय नेताओं ने राष्ट्रीय संघर्ष की सफलता के लिए एकता को आवश्यक माना। साहित्य में भी जातीय एकता की प्रेरणा बढ़ गई। राष्ट्रीय भावना की उन्नति में साहित्य की देन अनुपम है। इसलिए समाज सुधारक, राजनेता, विशेषकर साहित्यकार देशवासियों के मन में राष्ट्रीय भावना और चेतना को जागृत करने का हमेशा प्रयास करते रहते हैं। अखंड भारत के अनेक साहित्यकारों ने अपनी रचनाओं के माध्यम से राष्ट्रीय चेतना की शंख ध्वनि बजाई है। इनमें tamil के सुप्रसिद्ध कवि सुब्रमण्य भारतीयार विशेष रूप से उल्लेखनीय हैं। सरल एवं सुबोध शैली में रचित राष्ट्र प्रेम से ओतप्रोत इनकी रचनाएं अखंड भारतवर्ष के अमूल्य रत्नों से भरा हुआ भांडागार कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं है। भारत देश की विशिष्ट पहचान भी है। मर्मस्पर्शिता, भाव प्रवणता एवं राष्ट्रीयता इनकी रचनाओं की मूल विशेषताएं हैं। सुब्रह्मण्य भारतीयार का समय सन 1882 से लेकर 1921 तक, अर्थात 1882 टू 1921 अंग्रेजों का जमाना था। भारत की पराधीनता भावुक कवि भारतीयार को असह्य लगा। देश की दासता के प्रति देशवासियों की उपेक्षा उनके लिए और भी अधिक दुखदायी प्रतीत हुई। इसलिए सुब्रमण्य भारतीयार अपनी गद्य व पद्य रचनाओं के माध्यम से भारतवासियों के मन में राष्ट्रीयता के प्रति चेतना जागृत करने का अनवरत प्रयास किया है। सुब्रमण्य भारतीयार का जन्म मद्रास प्रेसिडेंसी अर्थात आज के तमिलनाडु में एक साधारण मध्यवर्गीय परिवार में 11 दिसंबर सन अठारह सौ बयासी, 11th December 1882 को हुआ था। उनके पिताजी का नाम चिन्नास्वामी अय्यर और माताजी का नाम लक्ष्मी अम्माल था। बचपन से ही वे कविताएं लिखने और उनका पाठ करने की बहुत शौकीन थे।
सन 1898 अर्थात 1898 में सुब्रह्मण्य भारतीयार पढ़ाई हेतु काशी अपनी काकी के पास चले गए। काशी में सुब्रमण्य भारतीयार ने hindi, अंग्रेजी और संस्कृत भाषाएं सीखी। सुब्रमण्य भारतीयार की अनेक कविताओं में जिस स्वर्णिम भारत के अतीत के बारे में भाव विभोर होकर जयगान किया गया है, उनमें बहुत राष्ट्रभक्ति पूर्णतः विद्यमान है। एक उदाहरण के लिए देखिए, hindi अनुवाद ही मैं सुनाता हूँ। उज्ज्वल हिमगिरि शृंग हमारा, विश्व भर में यह है न्यारा, सुधामयी गंगा हमारी, इसका न कोई सानी रे। इस पद सुनते ही इसी प्रकार hindi में भी कवि जयशंकर प्रसाद ने भारत के स्वतंत्रता सेनानियों को साहस के साथ आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करते हुए लिखा है, हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती, अमत्य वीर पुत्र हो दृढ़ प्रतिज्ञ सोच लो, प्रशस्त पुण्य पंथ है, बड़े चलो बड़े चलो, असंख्य कीर्ति रश्मियाँ विकीर्ण दिव्य दाहसी, सब सपूत मातृभूमि के रुको न शूर साहसी, अराति सैन्य सिंधु में सुवाड़ वाग्नि से जलो, प्रवीर है जयी बनो, बड़े चलो बड़े चलो। अनेक संदर्भों में कवि सुब्रह्मण्य भारतीयार ने अखंड भारत का अनुपम गुणगान किया है। और एक उदाहरण देखेंगे, चांदी जैसे हिम पर्वत पर विहार करेंगे हम, पश्चिम के विस्तृत सागर में हम निज पोत चलाएंगे, शालाओं में हम सब मिलकर मंदिर का निर्माण करेंगे, भारत सिंहल द्वीप मध्य सेतु का नवनिर्माण करेंगे हम, रामेश्वर के सागर तट पर हम सड़कें नई बिछाएंगे, बंग भूमि की जलधारा से मध्य प्रदेश में शस्य उगाएंगे। इसी प्रकार एक अन्य कविता में कवि <clears throat> सुब्रमण्य भारतीयार ने एक अति सुंदर व मनोहर कल्पना की है। देखिए, सिंधु नदी में चांदनी रात में चेर प्रदेश की सुंदरियों के संग मधुर telugu भाषा में गीत गाते हुए नाव चलाते खुशियाँ मनाएंगे हम।
अर्थात चांदनी रात में सिंधु नदी तट पर केरल की सुंदरियों के संग telugu भाषा में सुमधुर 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 गीत गाएंगे। कावेरी तट पर गंगा के कछार पर उत्पन्न गेहूं, चेर प्रदेश की हाथी दांत और वीर मराठों की कविता को एकत्र करने का स्वप्न कवि सुब्रह्मण्य भारतीयार ने देखा था। पांचाली शपथम रचना में सुब्रह्मण्य भारतीयार की राष्ट्र प्रेम इस प्रकार है। किसी प्रकार पांडवों के समस्त धन को, उनके साम्राज्य को अपने वश में कर लेने की साजिश दुर्योधन करता है। अखंड भारत देश का प्रतीक हस्तिनापुर नगर की महानता का वर्णन दुर्योधन के शब्दों में यहाँ देखेंगे। कवि सुब्रमण्य भारतीयार ने किस प्रकार दुर्योधन के माध्यम से अभिव्यक्त किया है। अत्तिनपुरम उंडाम इव अवनिயிले अदर्क इनै इल्लैयाम, अर्थात इसका अर्थ यह है कि हस्तिनापुर अर्थात भारत देश की महानता अद्वितीय है, अनुपम है। और आगे दुर्योधन के मुंह से कहलवाते हैं, मंदिर गीतंगलाम तर्क वादंगलाम तव नीतंगल। अर्थात इसका अर्थ यह है कि इस भारत देश में मंत्र उच्चारण, जप तप आदि आध्यात्मिक बातें हैं, साथ ही साथ तर्कशास्त्र के आधार पर वाद विवाद भी यहाँ प्रचुर मात्रा में होते हैं। पांचाली शपथम रचना में सुब्रह्मण्य भारतीयार भारतवासियों की वीरता की प्रशंसा इस प्रकार करते हैं कि मालैगल पुरंड संयम पेरु वरैयनत तिरंडवन तोளுடையர் வேலையும் வாலினையும் நேடு வில்லையந்து தண்டையம் விரும்பிடவார் करि नूरिनाइत तनि निनरु नोक वल्लार। इसका अर्थ यह है कि भारतवासियों के कंधे पुष्पहारों से सुशोभित हैं, जो पर्वत के समान उन्नत है। भाले, तलवार और धनुष, इनके प्रति भारतवासियों का विशेष लगाव है। पांडवों अर्थात भारतवासी, हर भारतवासी में हर कोई अकेले ही सौ सौ हाथियों को मारने की क्षमता युक्त बाहुबली हैं। अंग्रेजों की बंदूकों से, तोपों से हतोत्साहित भारतवासियों के मन को पुनः चेतनायुक्त बनाने के लिए सुब्रमण्य भारतीयार ने कोशिश किया है। इससे विदित होता है कि भारत की सांस्कृतिक संपदा और भौगोलिक महत्ता का जयघोष करते हुए सुब्रमण्य भारतीयार ने भावात्मक एकता, राष्ट्रीय अखंडता और नवयुग की चेतना का शंखनाद किया था। और एक प्रसंग में कहते हैं, एक माँ की कोख से ही जन्मे हम, अरे विदेशियों हम अभिन्न हैं, मन मुटाव से होता क्या, हम बाई बाई ही रहेंगे और कहेंगे वंदे मातरम, और कहेंगे वंदे मातरम। इससे यह स्पष्ट होता है कि कवि सुब्रमण्य भारतीयार का काव्य अत्यंत राष्ट्र प्रेम से अनस्यूत है। भारत राष्ट्रीय स्वतंत्रता की अदम्य आकांक्षा से युक्त tamil भाषा के इस राष्ट्र कवि ने अनेक संदर्भों में राष्ट्रीय चरित्र नायकों, पूज्य पुरुषों का अत्यंत श्रद्धापूर्वक स्मरण किया है, नमन किया है, वंदना और अभिनंदन भी किया है। गुरु गोविंद सिंह, लाला लाजपत राय, छत्रपति शिवाजी महाराज जी, गोपाल कृष्ण गोखले, लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, महात्मा गांधी जैसे भारत के सुपुत्रों और महापुरुषों को कवि सुब्रमण्य भारतीयार ने हृदयपूर्वक श्रद्धांजलि अर्पित किया है। इस प्रकार कवि सुब्रमण्य भारतीयार ने अपनी उद्बोधनों से मंडित कविताओं तथा अन्य रचनाओं के द्वारा जनता को क्रांति, बलिदान, राष्ट्रीय एकता का संदेश देकर इस उसमें देश के लिए मर मिटने की उत्तेजना जागृत की है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्रीमन्नारायण।